कुछ दिनों पहले ही केरल में नागरिक्ता संसोधन कानून CAA के खिलाफ विधानसवा में प्रस्ताव पास किया गया नागरिक्ता संसोधन कानून को लेकर देश के अनेको राज्यों में लोगो द्वारा किंद सरकार की आलोचना हो रही है केरल के अलावा पस्चिम बंगाल में ममता बेनरजी ने भी नेशनल सिटिजन्सिप और रजिस्टर और CAA के खिलाफ अपना विरोध जताया वहीं इसके बाद अब केरल के मुख्य मंतरी पिनराई बिजियन ने CAA के खिलाफ अव्यान चलाने की जरूरत बताया है उन्होंने पत्र लिख कर 11 राजजियों के मुख्य मंतरीयों को लोगतंतर और धर्म निर्पेक्ष्टा के लिए एक जूट होने के लिए कहा है ममता बेनरजी और अरविंध के जिरिवाल समेत 11 मुख्य मंतरीयों को लिखे गए एक पत्र में बिजियन ने कहा हमारे समाज के एक बड़े वर्क के बीच नागरिक्ता संसोधन अधिनियम 2019 को लेकर असंकाएं पैदा हो गई है मुख्यमंत्री विजयन ने लोकतंत्र और धर्म रिपेक्ष्टा की रक्षा करने के लिए सभी भारतियों की एक जुट्थ होने की मांग की है आपको बता दे की बंगाल में ममता बेनर्जी के राज्य और कई गैर बीजीपी सासित राज्यों ने नागरिक्ता संसोधन कानून को अपने राज्य में नहीं लागू करने का ऐलान किया है वही केरल एक ऐसा राज्य है जिसने इस कानून के खिलाफ विधानसभा में आसाय प्रस्ताव पास किया है वही केरल विधानसभा में CAA को रद करने वाले प्रस्ताव पास करने पर केंदर मंत्री रवी संकर प्रसाद ने हाली में कहा था कि नागरिक्ता पर कानून पारिद करने की ताकत सिर्फ संसत के पास है और केरल विधानसभा साहिध किसी राज्जी विधानसभा को या अधिकार प्राफ्त नहीं है किरल को देखते हुए तमिलाडू और पंजाब के विधायकों ने भी विधानसभा का विशेश सत्र बुला कर CAA के खिलाब प्रस्ताव पारित करने की मांग की है मालूम हो कि एक तरफ जहां भी पक्षे नागरिक्ता संसोधन कानून को लेकर सरकार के खिलाफ नराजगी जाहिर कर रहा है वहीं BGP सयोगी पार्टियों ने भी केंदर सरकार द्वारा लिये गए फैसले का विरोध किया है CAA और NRC को लेकर तमिलाडू, बिहार और पंजाब में BGP सयोगी दलों ने इसका विरोध किया बिहार में जन्ता दल उनाइटेट के पार्टि पाधियक्ष प्रसांद की सोर ने बिहार में NRC नहीं लगू होने की बात कही है नागरिक्ता सुनसोधन कानून में पडोसी देश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांगलादेश से आए गैर मुस्लिम स्रनार्थियों को भारत की नागरिक्ता देने का प्रवधान है कानून का विरोध कर रहे लोगों ने CAA को धर्म की अधार पर नागरिक्ता देने वाला कानून बताया है जो की सीधे तौर पर संबिधान की आर्टिकल 14 का उलंगन करता है नमस्कार नेशनल दस्तक अपनी आर्थिक जरुतों के लिए हमेशा से यूटूब एड्स पर निरपर रहा है हमारी काफी वीडियोज को यूटूब की तरफ से डी मोनेटाइज कर दिया जाता है जिसके चलते हमें एड्स ने मिल पाती इसकी वज़ा से हमें आर्थिक समस्याओ का सामना करना पड़ रहा है हमें आपके साथ की सबसे ज़्यादा जरुरत अब है पैट्रियोन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस पर हम और आप बिना रुकावट जुड़ सकते हैं इस प्लेटफॉर्म पर आप हमें सीधा फंड कर सकते हैं जिसका मतलब हुआ कि हम अजादी से पत्रिकारता कर पाएंगे आप से सीधे फंडिंग पाने का यह भी मतलब हुआ कि हम नैतिक रूप से आपके अधीन हो जाएंगे और आपकी अवाज को और बुलंद कर पाएंगे आप पैट्रियोन पर मातर दो डॉलर करीब 140 रुपर परतिमा से हमारी सहायता कर सकते हैं पैट्रियोन क्रेटिट कार और डेविट कार दोनों ही सपोर्ट करता है हाँ जरूर यह है कि पैट्रियोन के लिए आपके कार्ड पर इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन इलाउड होने चाहिए अगर आपके कार्ड पर इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन चालू नहीं है तो आप अपने बैंक से संपर करके इसको असानी से चालू करवा सकते हैं पैट्रियोन पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है दस्ता को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करें लाइक करें कमेंट जरूर करें